नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम और कल हमने आपको बताया था कि yogi adityanath ने किस तरीके से विधानसभा में एक जोरदार भाषण दिया था और टुकड़े टुकड़े गैंग से लेकर दंगाइयों, अपराधियों के खिलाफ हमला बोला था। उसी के दौरान उन्होंने कहा था कि जो लोग मरने को आए हैं या तो वो दूसरों को मारने की फिराक में रहते हैं या खुद मरने के ही, और अगर वो खुद नहीं मरेंगे तो पुलिस को मारने की फिराक में थे, इसीलिए उन दंगाइयों के ऊपर गोली चलती है, वो आपस की गोली से मारे गए। और इस बात को लेकर अब जिस तरीके से तमाम पार्टियों के जो तथाकथित नेता हैं, यानी कि टुकड़े टुकड़े गैंग के समर्थक लोग हैं, देशद्रोहियों के समर्थक हैं, दंगाइयों के समर्थक हैं, वो खुलकर yogi adityanath पर हमला बोलना शुरू कर दिया। और इस पर जो बड़ा नाम आ रहा है सामने वो है Maharashtra के मंत्री nawab malik का। nawab malik ने ये कहने की कोशिश की है कि yogi adityanath जिस तरीके की बातें कर रहे हैं वो आतंकवादियों की भाषा बोल रहे हैं और उन्हें ऐसी भाषा नहीं बोलनी चाहिए। वो बार बार इस तरीके की बात करते हैं, कोई व्यक्ति अगर प्रदर्शन करेगा तो आप प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाएंगे। nawab malik ये भूल गया है कि जो 19 दिसंबर को Uttar pradesh में हुआ था वो प्रदर्शनकारी नहीं थे, वो संविधान के मानने वाले नहीं थे, क्योंकि वो ईंट पत्थर लेकर और हाथों में कट्टा बंदूक लेकर गोलियां चला रहे थे, पुलिस पर हमले कर रहे थे, सार्वजनिक संपत्तियों को नुकसान पहुंचा रहे थे। लेकिन nawab malik हो या दूसरे लोग हों, उन्हें वो प्रदर्शनकारी लगते हैं, वो संभ्रांत नागरिक लगते हैं। और अगर कोई व्यक्ति इसके खिलाफ बोलने की हिम्मत दिखाता है तो उसको ये लोग आतंकवादियों का समर्थक या फिर जैसा कि nawab malik ने कहा कि वो जनरल डायर बनने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरे भी अन्य कांग्रेस के नेताओं ने भी इसी तरीके के बयान दिए हैं yogi adityanath के खिलाफ और ये कहने की कोशिश की है कि दंगाई कुछ भी करें, वो ईंट पत्थर लेके हमला करें, गोलियां चलाएं या फिर सार्वजनिक संपत्तियों को नुकसान पहुंचाएं, उनको मा-, फूल मालाएं पहनानी चाहिए और उनको प्रदर्शनकारी के तौर पर सम्मानित किया जाना चाहिए, उनसे पुलिस को पिटना चाहिए, पुलिस को कार्रवाई नहीं करनी चाहिए। जबकि भारतीय संस्कृति ये कहती है कि जो दुर्जन होता है, जो राक्षस होता है, जो राक्षसी प्रवृत्ति का होता है, उसका संहार करना जरूरी होता है, उसका दमन करना जरूरी होता है। और भारत का जो कानून भी बना था, चाहे वो अंग्रेजों ने ही बनाया था, उसमें भी धारा 100 यानी कि सेक्शन 100 की 6 प्रोविजो के अंदर यही लिखा हुआ है कि अगर कोई व्यक्ति आपकी संपत्ति को नुकसान पहुंचाता है, आपके शरीर को नुकसान पहुंचाता है या फिर आपके होते हुए किसी महिला की इज्जत पर हमला करता है, तब हर व्यक्ति को यह अधिकार है कि वो उस व्यक्ति की किसी भी हद तक जान लेने तक जा सकता है। वहीं दूसरी तरफ पुलिस एक्ट में भी स्पष्ट तौर पर लिखा हुआ है कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, सत्ता को बरकरार रखने के लिए पुलिस के पास यह अधिकार होता है कि वो बल प्रयोग करते हुए गोली भी चला सकती है। nawab malik जैसे लोग जो विधायक बन जाते हैं, विधायक से मंत्री बन जाते हैं, न वो कानूनों को पढ़ते हैं, न भारतीय संस्कृति को जानते हैं और कुछ भी उलझलूल बरकने लगते हैं। लेकिन मीडिया के एक खास वर्ग पर भी ये सवाल उठता है कि वो इनकी बातों पर हूबहू उनकी बातों को सामने पेश कर देते हैं और ये कहते हैं कि हमला बोला, वो ये नहीं पूछते कि इस तरीके की बातें करने वाला व्यक्ति कितना ना समझ है, उससे सवाल किए जाने चाहिए कि वो इस तरीके के बयान कैसे दे रहा है। और मीडिया को ये भी पूछना चाहिए कि अगर Yogi ने कुछ कहा था तो उसमें गलत क्या है। ये तो हर जगह हर ये प्राकृतिक कानून है कि अगर कोई व्यक्ति समाज पर हमला करता है, समाज के खिलाफ हिंसक होता है, तो उसको समाज का जो मेंटेनेंस करने वाला पुलिस होता है या दूसरा सेना होता है, वो उसको रोकने का काम करता है। निश्चित तौर पर यूपी पुलिस ने जो किया था वो लॉ एंड ऑर्डर के लिए किया था और अभी तक ये बात पूरी तरह से ये साबित भी नहीं हुई है कि पुलिस की गोली से कोई व्यक्ति मरा है, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो मरे हैं वो दंगाइयों की गोलियों से ही मरे हैं। दंगाइयों ने जो गोलियां लगाई थी उन्हीं के साथियों को लगी हैं वो गोलियां। और Congress party की महासचिव भी बार बार इसी बात को कहती रही थी कि Uttar pradesh की पुलिस ने इन लोगों को मरवाया है और वही बात कहने की कोशिश अब nawab malik जैसे एनसीपी के नेता, कांग्रेस के नेता कर रहे हैं। निश्चित तौर पर ये दंगाइयों के समर्थक हैं और ये लोग वही हैं जो दंगे करने वालों को, आतंकवाद फैलाने वालों को भारत का नागरिक बताकर उनके मानवाधिकारों की बात करते हैं, जबकि मानव का मानवाधिकार का जो प्रावधान है संयुक्त राष्ट्र संघ ने वो मानवों के लिए बनाया था, ह्यूमंस के लिए बनाया था। ह्यूमन राइट्स ह्यूमंस के लिए होते हैं, मॉन्स्टर के लिए नहीं होते हैं, वो दानवों के लिए नहीं होते, वो राक्षसों के लिए नहीं होते। लेकिन ये लोग राक्षसों के अधिकारों की बात करते हैं, राक्षसों के साथ खड़े होने की बात कर रहे हैं। और इसका एक और उदाहरण ये है कि Maharashtra में जो सरकार चल रही है उसमें कांग्रेस एनसीपी के अलावा कांग्रेस और एनसीपी को समर्थन करने वाला जो एआईएमआईएम है, यानी कि जो असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी है, उसने अभी जो कहा है, ऑल India इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने जो अब तक कहा है, जो बयान आते रहे हैं, उसमें एक बार फिर से एक और देशद्रोही बयान उसकी तरफ से आया है। Varis pathan नाम का जो एमआईएम का विधायक है उसने एक शर्मनाक बयान दिया है और उसने ये कहा है कि हमारी जो महिलाएं सड़क पर निकली हैं वो शेरनियां हैं और तुम उन शेरनियों के बारे में कहते हो कि उन्हें बाहर कर दिया है, लेकिन कंबल ओढ़ के खुद बैठे हुए हैं, तुम्हें नहीं पता अभी शेरनियां बाहर निकली हैं, जब हम लोग बाहर निकलेंगे तो क्या होगा। हम 15 करोड़ हैं और 15 करोड़ अगर इकट्ठे होकर तुम्हारे खिलाफ लड़ेंगे तो 100 करोड़ पर भारी पड़ेंगे। ये कहा है Varis pathan ने। ये वही व्यक्ति है जो बार बार इस तरीके के बयान देता रहता है। CAA के खिलाफ ये शाहीन बाग में भी आकर इस तरीके के बयान दे चुका है कि शाह और Modi से आज़ादी चाहिए, वो देश के खिलाफ बयान देता है। वो अकबरुद्दीन ओवैसी के बयान का समर्थन करता है जिसमें उसने कहा था कि 15 मिनट में अगर पुलिस को साइड में रख दिया जाए तो 15 मिनट में इस देश के सभी हिंदुओं को काट डालेंगे, उनका हम इंतजाम कर देंगे। उसके बाद पिछले दिनों अकबरुद्दीन ने इसी तरीके के बयान दिए थे। ओवैसी भी इसी तरीके के बयान देता है। वो संसद में कहता है कि मैं घुसपैठिया नहीं हूँ, घुसपैठियों का बाप हूँ, तुम मुझे गोली मार के दिखाओ। जब अनुराग ठाकुर की एक सभा में नारा लगा था कि देश के गद्दारों को गोली मारो सालों को, तो उसने ये कहा था कि मुझे गोली मारकर दिखाओ, मैं कहाँ आना है। यानी कि असदुद्दीन ओवैसी ये कहने की कोशिश कर रहा था कि मैं भी गद्दार हूँ, तुम मुझे गोली मारकर दिखाओ।
निश्चित तौर पर ये जो पार्टी है एमआईएम, ये पूरी तरीके से देश के खिलाफ बोलती है और बात करती है सांप्रदायिकता की, बात करती है सेकुलरिज्म की। और इनकी सेकुलरिज्म ऐसी है कि ओवैसी खुलकर मुसलमानों से कहता है कि आपको सिर्फ वोट करना है मुसलमान को, हिंदू को वोट नहीं करना है। दूसरी तरफ फिर ये भारत की संविधान की प्रस्तावना का हवाला देता है। अभी पिछले दिनों भी उसने जब राम मंदिर का ट्रस्ट बना उसके ऊपर भी सवाल उठाने की कोशिश की और उस ट्रस्ट में जिस तरीके से महंत नृत्य गोपाल दास को शामिल किया गया, चंपत राय जी को शामिल किया गया, उस पर भी इसने कहा कि अब देखिए अपराधियों को इनाम मिल रहा है, ये नए तरीके का India है। और ये जो मीडिया का एक खास वर्ग है वो इनकी बातों को बढ़ा चढ़ाकर दिखाता है, इन लोगों को मंच मुहैया कराता है। वारिस पठान जिसकी पार्टी के चार सांसद भी नहीं है, उसकी पार्टी के चार एमएलए भी नहीं है, Maharashtra में थोड़ा बहुत एमएलए है और कुछ एमएलए इसके हैदराबाद में है, उसके बावजूद उसकी पार्टी को ज़्यादातर जो चैनल है एनडीटीवी जैसे चैनल, वो अपने यहाँ मंच देते हैं और उनको बात रखने का मौका देते हैं। इसकी पार्टी के तमाम नेताओं को हिंदुओं के खिलाफ, भारतीयता के खिलाफ बोलने का मौका देकर वो इन्हें मंच मुहैया कराते हैं और टीआरपी के भूखे ये नेता फिर इस तरीके के बयान देते हैं। आप सोचिए कि वारिस पठान ने जो कहा है और जब कहा है उस समय असदुद्दीन ओवैसी उसके सामने बैठा हुआ था, मंच पर बैठा हुआ था, उसने न तो उसको टोका न रोका, जबकि असदुद्दीन ओवैसी बार बार संविधान की कस्में खाता है, संविधान की बात करता है, लेकिन असदुद्दीन ओवैसी का जो इतिहास है वो बहुत ज़्यादा देश के प्रति वफादार नहीं रहा है। हैदराबाद जब अलग देश बनने की मांग कर रहा था, हैदराबाद का निजाम जब लड़ रहा था, उस समय रजाकारों का एक मिलिटेंसी हुआ करती थी, एक छोट पेड सेना हुआ करती थी और वो भारत के खिलाफ षड्यंत्र कर रही थी, भारत के खिलाफ संघर्ष करने का दावा कर रही थी और लड़ाई लड़ रही थी भारत की सेना से। तो निश्चित तौर पर असदुद्दीन ओवैसी का जो परिवार है उन रजाकारों से संबंध रखता है, रजाकारों का संबंधित है और रजाकारों के पक्ष में ये लोग खड़े रहे। उसके बाद भी जिस तरीके की बातें चाहे असदुद्दीन ओवैसी करता हो या फिर उसका छोटा भाई अकबरुद्दीन ओवैसी, और अब जिस तरीके से उसके छोटे भैया नेता जो विधायक हैं वो इन बातों को कर रहे हैं और बड़े बेशर्मी के साथ कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा भयानक है और इसके ऊपर सरकार को कड़े से कड़ा कदम उठाना चाहिए। हालांकि Maharashtra में सरकार Uddhav thackeray की है, पर Uddhav thackeray को यह सोचना चाहिए कि उसके पिता बाल ठाकरे हमेशा इस तरीके के लोगों को जहर बोलते थे, जहरीला बोलते थे और वो कहते थे कि ये हरा जहर इस देश को डसने के लिए बढ़ रहा है, इसको कानून के तहत कार्रवाई करने की ज़रूरत है। क्या अब Uddhav thackeray वारिस पठान के खिलाफ कार्रवाई करेंगे जो बाहर से समर्थन कर रहा है उनकी पार्टी को, या फिर वो इसके सामने झुकेंगे जिस तरीके से कांग्रेस और एनसीपी के सामने झुके हुए हैं? निश्चित तौर पर संजय राउत को भी अब सामना में इसके ऊपर बयान देना चाहिए कि वारिस पठान ने जो कहा है कि 15 करोड़ 100 करोड़ पर भारी रहेंगे, वारिस पठान ये भूल गया है कि भारत में कभी भी ये 100 करोड़ पर 15 करोड़ भारी नहीं हो सकते। और इतिहास में भी जो कुछ हुआ था वो अकेले मुगलों का या तुर्कों का या जो विदेशी आक्रमणकारी थे उनकी वजह से जीत नहीं मिली थी, बल्कि कुछ जयचंदों की वजह से जीत मिली थी जिन्हें खरीदा गया था, जिन्हें रिश्वत दी गई थी। चाहे जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के ज़माने का मानसिंह हो या फिर जयचंद हो या फिर बाबर के ज़माने में ऐसे कई लोग रहे हों, उन्होंने देश के खिलाफ गद्दारी की थी और आज भी वो देश के खिलाफ गद्दारी कर रहे हैं। इसीलिए इस वारिस पठान जैसे लोग बाहर हो जाते हैं। वारिस पठान जैसे लोगों पर कार्रवाई नहीं होती, अकबरुद्दीन ओवैसी जैसे लोगों पर कार्रवाई नहीं होती, क्योंकि जब पुलिस कार्रवाई करती है तो ये लोग बयान देते हैं कि इनको प्रताड़ित किया जा रहा है, इनको निशाना बनाया जा रहा है, जबकि उन्होंने जो कुछ कहा है और जो कहते रहे हैं उस पर ये लोग ध्यान नहीं देते, क्योंकि इन्हें तुष्टिकरण की राजनीति करनी होती है। अब Rahul Gandhi कहाँ है, प्रियंका वाड्रा कहाँ है, या फिर केजरीवाल जैसे लोग कहाँ हैं जो राष्ट्रवाद का नाम लेते हैं, देशभक्ति के नारे लगाने की बात कर रहे हैं और झंडा उठाने की बात कर रहे हैं। उन्हें अब सामने आकर वारिस पठान के जो बयान है उस पर उसकी आलोचना करनी चाहिए और एफआईआर करानी चाहिए इस व्यक्ति के खिलाफ, जिससे ये जल्दी से जल्दी देशद्रोह के मुकदमे में अंदर जा सके। निश्चित तौर पर उन वकीलों से भी हम कहेंगे जो सक्रिय रहते हैं कि ऐसे व्यक्ति के खिलाफ वो अपने अपने ज़िले में कानूनी कार्रवाई करें, एफआईआर दर्ज कराएं और इस व्यक्ति के खिलाफ रासुका और देशद्रोह का मामला जल्दी से जल्दी दर्ज होना चाहिए। जय हिंद, जय भारत।